So hello friends, welcome back to another new video. And दोस्तों अगर आप एक Realme के Realme 8 4G device के यूजर से तो दोस्तों फाइनली आपके लिए काफ़ी बड़ी सरप्राइज गुड न्यूज़ है, क्योंकि दोस्तों फाइनली Realme की तरफ से Realme 8 4G device के लिए स्टेब, स्टेबल के रूप में realme ui 4.0 का अपडेट, वो भी Android 13 के साथ आज से पब्लिकली सभी यूजर्स के लिए रोलिंग आउट होना स्टार्ट हो चुका है। एंड इस अपडेट के वर्जन के बारे में बात करेंगे तो f.07 का वर्जन है एंड साइज के बारे में बात करेंगे 302 MB इस अपडेट का साइज है। लेकिन अगर आपको फर्स्ट टाइम अपडेट रिसीव हो चुका है तो पाँच जीबी या फिर साढ़े पाँच जीबी के आसपास इस अपडेट का साइज रह सकता है। इस अपडेट को इंस्टॉल करने के बाद आपके फोन में ऑफिशियली Android 13 का अपडेट मिल जाता है। काफी सारे नए यूआई बेस्ड फीचर्स देखने को मिल जाते हैं, काफी सारे नए Android 13 बेस्ड फीचर्स मिल जाते हैं। सो फ्रेंड्स वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग रहने वाला है, तो इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक आपको जरूर देखना है। सो चलिए friends, without wasting time let get started. तो दोस्तों अगर आप एक Realme 8 4G device के यूजर से एंड अगर आपको स्टेबल realme ui 4.0 का अपडेट रिसीव हो चुका है सो आप मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बता सकते हैं। सो फ्रेंड्स मुझे भी अपने Realme 8 4G device में स्टेबल realme ui 4.0 का अपडेट यहाँ पे रिसीव हो चुका है एंड इस अपडेट को मैंने सक्सेसफुली इंस्टॉल भी किया है। तो चलिए इंस्टॉल होने के बाद हम जाएंगे अबाउट फोन सेक्शन में एंड अबाउट फोन सेक्शन में जाने के बाद चेकआउट करके देख सकते हैं f.07 का अपडेट है, जो कि ऑफिशियल वर्जन का अपडेट है, मतलब कि स्टेबल अपडेट है। बाकी दोस्तों चेंज लॉग के बारे में बात करेंगे तो काफी लंबा आपको चेंज लॉग फीचर्स देखने को मिल जाएगा, लेकिन सारे के सारे फीचर्स वन बाय वन सारे के सारे एक्सप्लेन करने वाला हूँ। एंड इसके बाद दोस्तों Android version and security patch level के बारे में बात करेंगे, जो कि आपको लेटेस्ट मिल जाता है 5 अगस्त का, क्योंकि इससे पहले आपको अपडेट मिला था f.04 जिसमें हमको 5 जून का यहाँ पे सिक्योरिटी पैच लेवल देखने को मिलता था। एटलीस्ट इस अपडेट के बाद आपको latest Android security patch level देखने को मिल जाता है एंड सीधा एंड्रॉइड 12 से Android 13 में आपको मेजर अपग्रेड देखने को मिल जाता है, जिसके वजह से आपकी डिवाइस में काफी सारे चेंजेस भी ऐड हो चुके हैं। बाकी दोस्तों ऊपर के राइट साइड कॉर्नर पे हमको यहाँ पे एक शेयर का बटन मिल जाता है। सो शेयर बटन के ऊपर क्लिक करेंगे तो हमारे डिवाइस की सारी सारी इन्फॉर्मेशन आप अपने किसी भी फ्रेंड को शेयर भी कर सकते हैं अपने सोशल मीडिया पर। बाकी दोस्तों ऑप्टिमाइजेशन एंड एनिमेशंस के बारे में बात करेंगे तो डिवाइस काफी ज्यादा स्टेबल हो चुका है। एप्लीकेशन ओपनिंग स्पीड में देख सकते हैं कहीं भी हमको ज्यादातर यहाँ पर जिटर्स वगैरह देखने को नहीं मिलेगा। तो स्टेबल अपडेट तो स्टेबल अपडेट के बाद मुझे ज़्यादा कुछ खास यहाँ पे प्रॉब्लम वगैरह देखने को नहीं मिला है। बाकी स्मूथनेस आपको थोड़ा सा हल्का सा यहाँ पे बेटर एनिमेशन में स्मूथनेस भी देखने को मिल चुका है। बाकी दोस्तों चेंजेस के बारे में बात करेंगे तो हमारा जो नोटिफिकेशन पैनल है उसमें आपको चेंजेस देखने को मिल जाता है। वाईफाई एंड मोबाइल डेटा का जो बटन है वो आपको यहाँ पे हॉरिजॉन्टल टाइप में देखने को मिल जाता है। बाकी दोस्तों मीडिया आउटपुट यहाँ पे 3 डॉट के ऊपर शिफ्ट किया गया है। सो अगर आपको मीडिया आउटपुट को स्विच करना है, मतलब कि कंट्रोल करना है, सो 3 डॉट में हमको देखने को मिल जाएगा। बाकी दोस्तों कुछ नए टॉगल्स भी ऐड किए गए, जैसे कि जेन मोड वगैरह ऐसे कुछ नए टॉगल्स भी ऐड किए गए। सो अगर आपको नए टॉगल्स को ऐड करना है सो एडिट के ऊपर जाएंगे एंड एडिट के ऊपर जाने के बाद सारे सारे टॉगल्स ऐड कर सकते हैं। इसके अलावा एक और नया फीचर आपको मिल जाता है shrink folder and enlarge folder. So for example अगर आपके फोन में कोई भी ऐसा फोल्डर है सो फोल्डर के ऊपर लॉन्ग प्रेस करेंगे एंड लॉन्ग प्रेस करने के बाद आप अपने फोन में देख सकते हैं यहाँ पे फोल्डर को एनलार्ज कर सकते हैं।
एनलार्ज करने के साथ साथ अगर आपको उसको और भी छोटा करना है तो फिर से यहाँ पे श्रिंक फोल्डर का भी ऑप्शन मिल जाता है। मतलब अगर आपको फोल्डर को यहाँ पे चेंजेस करना है तो फोल्डर को भी चेंज कर सकते हैं। एंड इसके बाद दोस्तों सबसे मोस्ट अवेटेड फीचर्स भी आपको मिल जाता है जो कि है शेल्फ। सो होम स्क्रीन पर नीचे के साइड में स्वाइप करेंगे तो स्वाइप करने के बाद आपके फोन में इस टाइप का शेल्फ का फीचर भी ओपन हो जाता है। एंड इस सेल्फ फीचर में देख सकते हैं अगर आपको कुछ नए टॉगल्स मतलब जो भी विजेट्स वगैरह ऐड करना है तो यहाँ पे देख सकते हैं डिफरेंट डिफरेंट टाइप के यहाँ पे कैटेगरीज के विजेट्स आपको देखने को मिल जाते हैं। सो जो भी विजेट्स आपको ऐड करना है जैसे कि बैटरी है, स्टेप ट्रैकर्स है, फोटोज है, उसके बाद क्लॉक है, सो जो भी आपको विजेट्स ऐड करना है सो ऐड भी कर सकते हैं। बट इस फीचर को कैसे इनेबल करना है, इसको इनेबल करने के लिए सिंपल जाना है होम स्क्रीन सेटिंग में। होम स्क्रीन सेटिंग में जाने के बाद swipe downward on home screen जो ऑप्शन उसके ऊपर क्लिक करना है। उसमें को यहाँ पे shelf, Google search and notification drawer ऐसे तीन ऑप्शन मिल जाते हैं। वहाँ पे हमको यहाँ पे शेल्फ को सिलेक्ट करना है। तो शेल्फ को सिलेक्ट करेंगे तो हमारे फोन में देख सकते हैं इस मेथड से शेल्फ का नया फीचर भी इनेबल हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों बात करेंगे अगले चेंजेस के बारे में जो कि आपको आइकॉन्स में देखने को मिल जाता है अडॉप्ट सिस्टम कलर्स, मतलब कि आपको गूगल मोनेट आइकॉन का फीचर मिल जाता है जो कि Android 13 के वजह से मिल जाता है। सो आइकॉन्स कस्टमाइजेशन के ऊपर जाएंगे एंड आइकॉन्स कस्टमाइजेशन में जाने के बाद नीचे का साइड में अडॉप्ट सिस्टम कलर का ऑप्शन मिल जाता है। जस्ट इसको इनेबल करना है एंड इसको इनेबल करने के बाद हमारे फोन में जितने सारे सिस्टम के एप्लीकेशन है, स्पेशली गूगल के एप्लीकेशन है, सबका कलर यहाँ पे चेंज हो जाता है। साइज एंड शेप वो भी आपको यहाँ पे चेंजेस देखने को मिल जाएगा। सो Android 13 के बाद हमारे डिवाइस में यहाँ पे गूगल मोनेट आइकॉन्स का भी फीचर देखने को मिल जाता है। एंड इसके बाद दोस्तों बात करेंगे अगले चेंजेस के बारे में जो कि आपके Realme 8 4G device में दे सकते हैं। फाइनली कस्टम डायलर पैड का भी फीचर मिल जाता है एंड कस्टम डायलर पैड के मदद से आपके फोन में काफ़ी सारी कस्टमाइजेशन के फीचर मिल जाते हैं। स्पेशल हमको यहाँ पे रिकॉर्डिंग कॉल का फीचर मिल जाता है। सो अगर आपको सेटिंग में जाना है, सेटिंग में जाने के बाद ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग को ऑन करना है, सो ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग को भी ऑन कर सकते हैं। वैसे दोस्तों जो फीचर्स ऑफिशियल अगर आपके फ़ोन में इनेबल नहीं हो चुका तो सिंपल जाना है प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में जाने के बाद एक बार आप यहाँ पे ओ डायलर को इंस्टॉल कीजिए। ओ डायलर को इंस्टॉल करने के बाद आपके फ़ोन में कस्टम यहाँ पे डायलर पैड इनेबल हो जाएगा। बाकी दोस्तों यहाँ पे कैमरा के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पे जो कैमरा है लिटिल बिट थोड़ा सा ऑप्टिमाइज हो चुका है। ज़्यादा कुछ खास बड़ा आपको यहाँ पे ऑप्टिमाइजेशन तो देखने को नहीं मिलेगा, बट आप देख सकते हैं एक फंक्शन से दूसरे फंक्शन में स्विच होने में पहले यहाँ पे दिक्कत आती थी, बट वो जो दिक्कत है वो यहाँ पे फिक्स हो चुकी है। बाकी जो वाटरमार्क है वो भी आपको पहले से देखने को मिल चुका है। बाकी सिटी में कोई भी नया फीचर देखने को नहीं मिला। बाकी जो फोटो की क्वालिटी एज it is मुझे देखने को मिली, चाहे वो सेल्फी कैमरा हो या फिर रियर कैमरा हो। इसके अलावा से बात करेंगे 64 मेगापिक्सल से फोटो कैप्चर करेंगे तो आपको काफ़ी बेटर डिटेलिंग भी देखने को मिल जाती है। ऊपर से फोटो कैप्चर होने में काफ़ी ज़्यादा टाइम भी यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा, मतलब कि ज़्यादा डिले भी आपको देखने को नहीं मिलेगा। बाकी कैमरे में अगर आपको कोई भी इशू वगैरह देखने को मिला है सो कमेंट करके जरूर बता सकते हैं। बाकी दोस्तों आप में से काफ़ी सारे लोगों की मुझे बार बार क्वेश्चंस आते रहते हैं कि यार Realme 8 डिवाइस में आफ्टर realme ui 4.0 के बाद 4G plus carrier aggregation का फीचर मिला है कि नहीं मिला है। सो मैंने काफ़ी सारी सिटीज़ में काफ़ी सारे सिम में यहाँ पे ट्राई किया था, चेक किया था, सो कहीं भी मुझे यहाँ पे 4G plus carrier aggregation का फीचर भी देखने को नहीं मिला। तो शायद मुझे लगता है कि ओल्ड डिवाइसेस में कभी भी हमको यहाँ पे 4G plus carrier aggregation का फीचर नहीं मिलेगा। सो अगर आपको 4G plus चाहिए तो आपको नया डिवाइस ही परचेस करना पड़ेगा।
बाकी दोस्तों वॉलपेपर एंड स्टाइल में जाएंगे तो आपको यहाँ पे एवरेज में कोई भी कस्टमाइजेशन देखने को नहीं मिला है। इसके अलावा दोस्तों बात करेंगे फिंगरप्रिंट एनिमेशंस, तो फिंगरप्रिंट एनिमेशंस में कुछ भी आपको चेंजेस देखने को नहीं मिला, बस आपको यहाँ पे कुछ नए वॉलपेपर्स एंड यूजर इंटरफेस में चेंजेस देखने को मिला है। बाकी दोस्तों सेटिंग में से काफी सारे चेंजेस मिल जाते हैं। सिस्टम सर्विस में जाएंगे तो अगर आप यहाँ पे जाएंगे सिस्टम सर्विस में इंटेलिजेंट आपको यहाँ पे एक फंक्शन ऐड हो चुका है, इसको ऑफ कीजिए। इसको ऑफ करने के बाद आपका फोन का जो डेटा है रियलमी के सर्वर पर कभी भी यहाँ पे शेयर नहीं होगा। बाकी दोस्तों सिस्टम सेटिंग्स एंड यूआई में काफ़ी सारे नए नए फीचर्स मिल जाते हैं, जिसके ऊपर मैंने एक स्पेशल डेडिकेटेड वीडियो बना के रखा है। सो अगर आपको देखना है ऊपर आई कार्ड पे चेकआउट करके देख सकते हैं, या फिर मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, सो एक बार उसको जरूर विजिट कीजिए। सो फ्रेंड्स I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आ चुका होगा। तो दोस्तों वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, एंड फिर मिलेंगे कुछ ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए thank you, bye bye, take care.